हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कच्चे नारियल से बना हुआ बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई जो आपने पहले कभी नहीं खाई होगी और ये खाने में बहुत स्वादिष्ट है। तो फ्रेंड्स आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे मैंने 150 ग्राम कच्चे नारियल लिए हैं। इसके पीछे के डार्क छिलके को काट के अलग कर दिया है और अब हम इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके मिक्सी के जार में डालेंगे क्योंकि इसका हमें पेस्ट बनाना है। और इस मिठाई को बनाने के लिए हमें नारियल का ये सफ़ेद हिस्सा ही चाहिए। तो बस नारियल को इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई cup दूध। दूध डालने के बाद अब हम इसको अच्छी तरह से पीस के पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, नारियल का पेस्ट बनके यहाँ पे तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छे से हमने इसको ग्राइंड करके पीस लिया है। तो बस अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पे एक पैन में डालेंगे दो cup दूध। ये उबला हुआ दूध है, रूम टेम्परेचर पे है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा cup चीनी। चीनी डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच corn flour. Corn flour या फिर अरारोट, आप दोनों में से कोई भी चीज़ डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और दूध में तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि ये अच्छे से मिक्स ना हो जाए, बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। अब इसके बाद जो हमने यहाँ पे नारियल का पेस्ट बना के तैयार किया था वो सारा इसमें डाल देंगे और इसे भी दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे चलाते हुए। तो यहाँ पे सभी चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया है। अभी हमने इसको गैस पे नहीं चढ़ाया है क्योंकि अब हम इसको पकाएंगे। तो यहाँ पे गैस पे मैंने पैन चढ़ा दिया है और इसे लगातार चलाते हुए गाढ़ा हो जाने तक हमें इसको पका लेना है। तो ये देखिए अब ये घोल गाढ़ा हो गया है। ये देखिए, तो इस तरह से लगातार हमने इसको तीन मिनट तक पकाते हुए गाढ़ा होने तक पका लिया है। और ये देखिए अभी इसमें बड़े-बड़े बबल्स आने लग रहे हैं। तो बस अब इससे ज़्यादा इसको गाढ़ा और नहीं करना है। गैस का फ्लेम यहाँ पे बंद कर देंगे। और इसके बाद ये देखिए गाढ़ा होने लग रहा है तो तुरंत ही इसको जमने के लिए डालेंगे। तो जिस बर्तन में हम इसको जमने के लिए डालेंगे उसमें लगा लेंगे घी इस तरह से ब्रश की मदद से, और ये जो घोल हमने तैयार किया है पका के वो इसमें डालेंगे। तो सारा नहीं डालेंगे, अभी मैंने थोड़ा सा बचा लिया है क्योंकि इसको हम फूड कलर डाल के इसको ग्रीन कलर में चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर का फूड कलर लिया है, आप कोई सा भी ले लें और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए जितना बैटर हमने बचा लिया था वो अभी ग्रीन कलर का हो गया है। तो इसके ऊपर इस तरह से फैला लेते हैं। तो ये दो कलर की हो जाएगी मिठाई और ये देखने में बहुत सुंदर लगती है। चम्मच की मदद से इसको भी ऐसे फैला लेते हैं और फैला लेने के बाद अब हम इसको ठंडा होने देंगे ताकि ये अच्छे से जम जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये अच्छे से जम गया है। मैंने इसको फ्रिज में नहीं रखा है। इसके ऊपर अब इस तरह से नारियल का पाउडर डाल के अब हम इस मिठाई को कट करेंगे। तो ये देखिए, ये बहुत ही सॉफ्ट होता है, बिल्कुल लचीला और जेली जैसा होता है। बिना फ्रिज में रखे ही ये आराम से जम जाता है। और अब हम इसको कट कर लेते हैं। अब मैं आपको इसको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया मिठाई बनके तैयार हुआ है। कच्चे नारियल से बनाया है। बहुत ज़्यादा सामग्री इस मिठाई को बनाने के लिए ज़रूरत नहीं पड़ी है। कम सामग्री में बहुत ही स्वादिष्ट और देखने में सुंदर मिठाई बनके तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।